हे राजा जनक, मिथिलापति, यह समस्त राजाओं के द्वारा वह सम्मानित श्रेष्ठ शिवजी का धनुष है। यदि आप इन दोनों राजकुमारों को दिखाना चाहते हैं तो वह आप दिखा सकते हैं। उनके यह विनम्र वचन सुनने के पश्चात राजा जनक ने दोनों हाथों को जोड़कर महात्मा महर्षि विश्वामित्र तथा उन दोनों भाइयों श्री राम और लक्ष्मण से इस प्रकार से कहा, हे ब्रह्मन विश्वामित्र, यह वह श्रेष्ठ धनुष है जिसका मेरे वंशज सभी राजा पूजा करते हैं, जो इसे उठाने में समर्थ ना हो, उन पराक्रमी राजाओं को भी इसका पूर्व काल में सम्मान किया है। हे महर्षि, समस्त देवता, असुर, राक्षस, गंधर्व, यक्ष, किन्नर एवं महानाग भी इस धनुष को चढ़ा नहीं सके। इस प्रकार से इस धनुष को खींचने, चढ़ाने, इस पर बाण का संधान करने से, इसकी प्रत्यंचा पर टंकार देने से, इसे इधर उधर उठाकर हिलाने से मनुष्यों की शक्ति नहीं है।